हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो हम लोग कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का ncert हिस्ट्री है, ये चैप्टर नंबर बारह है। तो ये है संविधान का निर्माण, एक नए युग की शुरुआत। तो इसके पहले हम लोग chapter9, 10, 11 मतलब जितने भी पिछले हैं सब पढ़ चुके हैं और सारे सब्जेक्ट पर वीडियो बनाया गया है इसमें। तो आप लोग अगर चाहे तो देख सकते हैं और वीडियो को, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं। भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते ही होंगे कि हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं 26 जनवरी को। तो देखिए यही है, संविधान उस दिन लागू हुआ था। तो इस भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया और यह दुनिया का सबसे लंबा संविधान है। तो अगर कभी क्वेश्चन भी आए तो जान जाइए कि सबसे लंबा संविधान भारत का ही है। यदि हम अपने देश के आकार और विविधता पर ध्यान दें तो इसकी लंबाई व पेचीदगी को आसानी से समझ सकते हैं। स्वतंत्रता के समय भारत न केवल एक विशाल और विविधतापूर्ण बल्कि गहरे तौर पर बिखरा हुआ देश भी था। मतलब कि ऐसा नहीं कि सिर्फ एकजुट मिलकर सब लोग था, इसके, इसको बनाने के लिए पटेल जी ने बहुत सारे मेहनत में किए थे। इसमें वल्लभ भाई पटेल ने लगभग पाँच सौ पैंसठ रियासतें थी, उन सबको एक करने के लिए एकदम जी जान लगा दिए थे, दिन रात काम हुआ था। तो उसके लिए बहुत मेहनत किया गया था, बहुत तपस्या हुई थी, बहुत लोगों ने बलिदान भी दिया था। तो चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ऐसे देश में कि एकजुटता और प्रगति के लिए एक विस्तृत गहन विचार विमर्श पर आधारित और सावधानीपूर्वक सूत्रबद्ध किया गया संविधान लाजमी था। हमारे संविधान ने अतीत और वर्तमान के घाव पर मरहम लगाने और विभिन्न वर्गों, जातियों और समुदायों में बटे भारतीयों को एक साझा राजनीतिक प्रयोग में शामिल करने में मदद दी है। दूसरी ओर इस संविधान ने लंबे समय से चल रही, चल, चली आ रही ऊंच नीच और अधीनता की संस्कृति में लोकतांत्रिक संस्थानों को विकसित करने का भी प्रयास किया है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं तो भारत के संविधान को दिसंबर 1946 से नवंबर उन्नीस सौ उनचास के बीच सूत्रबद्ध किया गया। इस दौरान संविधान सभा में इसके मसौदे के एक भाग पर लंबी चर्चाएँ चली। संविधान सभा, तो इसके पहले देखिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि दिसंबर उन्नीस सौ उनचास में तीन साल तक चली बहस के बाद संविधान पर हस्ताक्षर किए गए। देखिए वहाँ पर महात्मा गांधी भी हस्ताक्षर कर रहे हैं और एक बहुत ही हिस्टोरिकल के हस्ताक्षर हैं जो कि अभी तक इसको संजो कर रखे गए हैं। आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ हम लोग यहाँ पर छोड़े थे ना कि संविधान सभा, संविधान सभा के कुल ग्यारह सत्र हुए जिनमें एक सौ पैंसठ दिन बैठकों में गए। सत्रों के बीच विभिन्न समितियाँ और उपसमितियाँ मसौदे को सुधारने और संवारने का काम करती थी। राजनीति शास्त्र की पाठ्य पुस्तकों को पढ़ने के बाद आप यह जान चुके होंगे कि भारत का संविधान कैसा है। आप देख चुके हैं कि आज़ादी के बाद इस संविधान की क्या उपयोगिता और सम-, सार्थकता रही है। इस अध्याय में हम अपनी संवि-, हम संविधान के इतिहास और उसके निर्माण के दौरान हुई गहन परिचर्चा को जानेंगे। यदि संविधान सभा में उठ, उठने वाली आवाज़ों को सुनने का प्रयास करें तो हमें उन प्रक्रियाओं का अंदाज़ा लग जाएगा जिनके माध्यम से संविधान को सूत्रबद्ध किया गया और एक नए राष्ट्र की कल्पना साकार हुई।
तो आगे आते हैं अब पहला पॉइंट, उथल पुथल का दौर। संविधान निर्माण से पहले के साल काफ़ी उथल पुथल वाले थे। तो देखिए, जब संविधान लागू हुआ था और जब देश आज़ाद भी हुआ था, उस समय तो पहले लगभग छः से छः महीने, सात महीने, आठ महीने तो ये बताने में लग गया था लोगों को कि ये जो भारत आज़ाद हुआ है, ये देश जो भी, तो लोग क्या कर रहे थे कि अंग्रेज़ों से आज़ादी मिल गई थी तो वो रेल की पटरियाँ उखाड़ने लगे थे। तो उनको बचा बताना पड़ा कि ये रेल की रेल की पटरियाँ ब्रिटिश की नहीं बल्कि ये अब हमारी ही हैं, और हमारी ही नहीं, हमारी मतलब अब यहाँ पे जो सरकार बनेगी उनकी है। तो ये सब समझाने में लग गया था। उस समय बहुत ही मुश्किल घड़ी थी। जवाहरलाल नेहरू ने बहुत सारे ऐसे सबको समझाया और भी सभी लोगों ने मिलकर समझाया। तो आगे देखते हैं कैसे उथल पुथल हुआ था। तो यह महान आशाओं का क्षण भी था और भीषण मोह भंग का भी। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद तो कर दिया गया, किंतु इसके साथ ही इसे विभाजित भी कर दिया गया। लोगों की स्मृति में उन्नीस सौ बयालीस का भारत छोड़ो आंदोलन अभी भी जीवित था, जो ब्रिटिश राज के खिलाफ संभवतः सबसे व्यापक जन आंदोलन था। विदेशी सहायता से सशस्त्र संघर्ष के जरिए स्वतंत्रता पाने के लिए सुभाष चंद्र बोस द्वारा किए गए प्रयास भी लोगों को बखूबी याद थे। उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियालीस के बसंत से में बम्बई तथा अन्य शहरों में रॉयल इंडियन नेवी, शाही भारतीय नौसेना के सिपाहियों का विद्रोह भी लोगों को बार बार आंदोलित कर रहा था। लोगों की सहानुभूति सिपाहियों के साथ थी। चालीस के दशक के आखिरी सालों में देश के विभिन्न भागों में मजदूरों और किसानों के आंदोलन भी हो रहे थे। व्यापक हिंदू मुस्लिम एकता इन जन आंदोलनों का एक अहम पहलू था। इसके विपरीत कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों प्रमुख राजनीतिक दल धार्मिक सौहार्द और सामाजिक सामंजस्य स्थापित करने के लिए सुलह सफाई की कोशिशों में नाकामयाब होते जा रहे थे। अगस्त उन्नीस सौ छियालीस में कलकत्ता में शुरू हुई हिंसा के साथ उत्तरी और पूर्वी भारत में लगभग साल भर तक चलने वाला दंगे, फसाद और हत्याओं का लंबा सिलसिला शुरू हो गया था। अध्याय ग्यारह, बर्बर हिंसा का यह भीषण नाच भीषण जनसंहारों के साथ हुआ। इसके साथ ही देश विभाजन की घोषणा हुई और असंख्य लोग एक जगह से दूसरी जगह जाने लगे। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्रता दिवस पर आनंद और उम्मीद का जो माहौल था वह उस समय के लोगों को कभी नहीं भूलेगा। लेकिन भारत को बहुत सारे मुसलमाने मुसलमानों और पाकिस्तान में रहने वाले हिंदुओं और सिखों <clears throat> सिखों के लिए यह एक निर्मम चुनाव का क्षण था। उनके सामने यह तत्क्षण मृत्यु तथा पीढ़ियों पुरानी जड़ों से उखड़ जाने के बीच चुनाव का क्षण था। करोड़ों शरणार्थी यहाँ से वहाँ जा रहे थे। मुसलमान पूर्वी व पश्चिमी पाकिस्तान की तरफ तो हिंदू और सिख पश्चिमी बंगाल व पूर्वी पंजाब की तरफ बढ़े जा रहे थे। उनमें से बहुत सारे कभी मंजिल तक नहीं पहुँचे, बीच रास्ते में ही मर गए। नवजात राष्ट्र के सामने इतनी ही गंभीर एक और समस्या देसी रियासतों को लेकर थी। ब्रिटिश राज के दौरान उपमहाद्वीप का लगभग लगभग एक तिहाई भूभाग ऐसे नवाबों और रजवाड़ों के नियंत्रण में था जो ब्रिटिश ताज की अधीनता स्वीकार कर चुके थे। उनके पास अपने राज्यों को जैसे चाहे चलाने की सीमित ही सही लेकिन काफ़ी आज़ादी थी।
जब अंग्रेजों ने भारत छोड़ छोड़ा तो इन नवाबों और राजाओं की संवैधानिक स्थिति बहुत अजीब हो गई। एक समकालीन प्रेक्षक ने कहा था कि कुछ महाराजा तो बहुत सारे टुकड़ों में बटे भारत में स्वतंत्र सत्ता का सपना देख रहे थे। संविधान सभा की बैठकें इसी पृष्ठभूमि में संपन्न हो रही थी। बाहर जो कुछ चल रहा था उससे संविधान सभा में होने वाली बहस और विचार विमर्श भी भला अछूता कैसे रह सकता था। संविधान सभा का गठन। संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव सार्वभौमिक मताधिकार के आधार पर नहीं हुआ था। 1945-46 की सर्दियों में भारत के प्रांतों में चुनाव हुए थे। इसके पश्चात प्रांतीय संसदों ने संविधान सभा के सदस्यों को चुना। नई संविधान सभा के में कांग्रेस प्रभावशाली थी। प्रांतीय चुनाव में कांग्रेस ने सामान्य चुनाव क्षेत्रों में भारी जीत प्राप्त की और मुस्लिम लीग को अधिकांश आरक्षित मुस्लिम सीटें मिल गई। लेकिन लीग ने संविधान संविधान सभा का बहिष्कार उचित समझा और एक अन्य संविधान बनाकर उसने पाकिस्तान की मांग को जारी रखा। शुरुआत में समाजवादी भी संविधान सभा से परे रहे क्योंकि वे उसे अंग्रेजों की बनाई हुई संस्था मानते थे। वे मानते थे कि इस सभा का वाकई स्वायत्त होना असंभव है। इन सभी कारणों से संविधान सभा के बयासी प्रतिशत सदस्य कांग्रेस पार्टी के ही सदस्य थे, परंतु सभी कांग्रेस सदस्य एक मत नहीं थे। कई निर्णायक मुद्दों पर उनके मत भिन्न हो सकते थे। कई कांग्रेसी समाजवाद से प्रेरित थे तो कई अन्य जमींदारी के हिमायती थे। कुछ सांप्रदायिक दलों के करीब थे, लेकिन कई पक्के धर्मनिरपेक्ष। राष्ट्रीय आंदोलन की वजह से कांग्रेसी वाद विवाद करना और मतभेदों पर बातचीत कर समझौतों की खोज करना सीख गए थे। संविधान सभा में भी कांग्रेस सदस्यों ने कुछ ऐसा ही रुख अपनाया। संविधान सभा में हुई चर्चाएँ जनमत से भी प्रभावित होती थी। जब संविधान सभा में बहस होती थी तो विभिन्न पक्षों की दलीलें अखबारों में भी छपती थी और तमाम प्रस्तावों पर सार्वजनिक रूप से बहस चलती थी। इस तरह प्रेस में होने वाली इस आलोचना और जवाबी आलोचना से किसी मुद्दे पर बनने वाली सहमति या असहमति पर गहरा असर पड़ता था। सामूहिक सहभागिता बनाने के लिए जनता के सुझाव भी आमंत्रित किए जाते थे। कई भाषाई अल्पसंख्यक अपनी मातृभाषा की रक्षा की मांग करते थे। धार्मिक अल्पसंख्यक अपने विशेष हित सुरक्षित करवाना चाहते थे और दलित जाति शोषण शोषण के अंत की मांग करते हुए सरकारी संस्थाओं में आरक्षण चाहते थे। सभा में सांस्कृतिक अधिकारों एवं सामाजिक न्याय के कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर चल रही सार्वजनिक चर्चाओं पर बहस हुई। मुख्य आवाज़ें। संविधान सभा में तीन सौ सदस्य थे। इनमें से छह सदस्यों की भूमिका महत्वपूर्ण रही। इन छह में से तीन जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के सदस्य थे। एक निर्णायक प्रस्ताव उद्देश्य प्रस्ताव को नेहरू ने पेश किया था। उन्होंने यह प्रस्ताव भी पेश किया था कि भारत का राष्ट्रीय ध्वज केसरिया, सफ़ेद और गहरे हरे रंग की तीन बराबर चौड़ाई वाली पट्टियों का तिरंगा झंडा होगा, जिसके बीच में गहरे नीले रंग का चक्र होगा। पटेल मुख्य रूप से पर्दे के पीछे कई महत्वपूर्ण काम कर रहे थे। उन्होंने कई रिपोर्टों के प्रारूप लिखने में खास मदद की और कई परस्पर विरोधी विचारों के बीच सहमति पैदा करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष थे। सभा में चर्चा रचनात्मक दिशा ले और सभी सदस्यों को अपनी बात कहने का मौका मिले, यह उनकी जिम्मेदारियाँ थी। कांग्रेस के इस त्रिगुट के अलावा प्रख्यात विधिवेत्ता और अर्थशास्त्री बी आर अंबेडकर की बी आर अंबेडकर भी सभा के सबसे महत्वपूर्ण सदस्यों में से एक थे। यद्यपि ब्रिटिश शासन के दौरान अंबेडकर कांग्रेस के राजनीतिक विरोधी रहे थे, परंतु स्वतंत्रता के समय महात्मा गांधी की सलाह पर उन्हें केंद्रीय विधि मंत्री का पद संभालने का न्योता दिया गया था। इस भूमिका में उन्होंने संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष के रूप में काम किया। उनके साथ दो अन्य वकील भी काम कर रहे थे, एक गुजरात के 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 एम मुंशी थे तो और दूसरे मद्रास के अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर। दोनों ने ही संविधान के प्रारूप प्रारूप पर महत्वपूर्ण सुझाव दिए। इन छह सदस्यों को दो प्रशासनिक अधिकारियों ने महत्वपूर्ण सहायता दी। इनमें से एक बी एन राव थे और वह भारत सरकार के संवैधानिक सलाहकार थे और उन्होंने अन्य देशों की राजनीतिक व्यवस्थाओं का गहन अध्ययन करके कई चर्चा पत्र तैयार किए थे। दूसरे अधिकारी एस एन मुखर्जी थे। इनकी भूमिका मुख्य योजनाकार की थी। मुखर्जी जटिल प्रस्तावों को स्पष्ट वैदिक भाषा में व्यक्त करने की क्षमता रखते थे। अंबेडकर के पास सभा में संविधान के प्रारूप को पारित करने की ज़िम्मेदारी थी। इस काम में कुल मिलाकर तीन वर्ष लगे और इस दौरान हुई चर्चाओं के मुद्रित रिकॉर्ड ग्यारह भारी भरकम खंडों में प्रकाशित हुए। यह लंबी मगर दिलचस्प प्रक्रिया थी। संविधान सभा के सदस्यों ने अपने विविध दृष्टिकोण व बड़ी सफ़ाई से पेश किए गए, किए थे। उनकी प्रस्तुतियों में हम भारत के भविष्य से जुड़े कई मुद्दों पर परस्पर विरोधी विचार देख सकते हैं। देश के भावी स्वरूप पर भारतीय भाषाओं, राष्ट्र को कौन सी राजनीतिक एवं आर्थिक व्यवस्थाएँ अपनानी चाहिए, नागरिकों के नैतिक मूल्य कैसे होने चाहिए और कैसे नहीं, इन सभी प्रश्नों पर भी, इन सभी प्रश्नों पर भी चर्चा की मतलब करना है। नीचे देखिए यहाँ पर था। तो देखिए यह चित्र है B R Ambedkar Hindu code bill पर चर्चा के, का संचालन कर रहे थे। देखिए यहाँ पर है बी आर अंबेडकर। संविधान की दृष्टि। तेरह दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के सामने उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया। यह एक ऐतिहासिक प्रस्ताव था जिसमें स्वतंत्र भारत के संविधान के मूल आदर्शों की रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी और वह फ्रेमवर्क सुझाया गया था जिसके तहत संविधान का कार्य आगे बढ़ना था। इसमें भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया था। नागरिकों को न्याय, समानता एवं स्वतंत्रता का आश्वासन दिया गया था और यह वचन दिया गया था कि अल्पसंख्यकों, पिछड़े व जनजाति क्षेत्रों एवं दमित व अन्य पिछड़े वर्गों के लिए पर्याप्त रक्षात्मक प्रावधान किए जाएँगे। इन उद्देश्यों को रेखांकित करते हुए नेहरू ने भारतीय प्रयोग को एक व्यापक ऐतिहासिक संदर्भ में प्रस्तुत किया। इस अवसर पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि उनकी नज़र बरबस अतीत में हुए उन ऐतिहासिक प्रयोगों की ओर जा रही है जिनमें अधिकारों को अधिकारों के एक ऐसे दस्तावेज तैयार किए गए थे। हम सिर्फ नकल करने वाले नहीं हैं। देखिए यहाँ पर है, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को अपने प्रसिद्ध भाषण में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, मेरे जहन में बार बार वे सारी संविधान सभाएँ आ रही हैं जो पहले यह काम कर चुकी हैं। मुझे उस महान अमेरिकी राष्ट्र के निर्माण की प्रक्रिया का ख्याल आ रहा है जहाँ राष्ट्र निर्माताओं ने एक ऐसा संविधान रच दिया जो इतने सारे सालों, डेढ़ सदी से भी ज़्यादा समय तक काल की कसौटी पर खरा उतरा। उन्होंने एक महान राष्ट्र गढ़ा जो उसी संविधान पर आधारित है। इसके साथ ही मेरी नज़र उस महान क्रांति की ओर जाती है जो 150 साल पहले एक अन्य स्थान पर हुई थी। मुझे उस संविधान सभा का विचार आता है जो स्वतंत्रता के लिए इतने सारे संघर्ष लड़ने वाले पेरिस के भव्य एवं खूबसूरत शहर में जुटी थी। इस उस संविधान सभा ने कितनी मुश्किलों का सामना किया था और किस तरह राजा व तमाम अन्य अधिकारी उसके रास्ते में तोड़ रोड़ा बन रहे थे। इतिहास के ये सारे अध्याय बरबस मुझे याद आ रहे हैं। सदन इस बात को याद रखेगा कि जब इस तरह की मुश्किलें आई और जब उन संविधान सभाओं के लिए एक कमरा तक नहीं दिया जा रहा था तो उन्होंने टेनिस के खुले मैदान में सभा की थी और एक शपथ ली थी कि जिसे टेनिस कोर्ट की शपथ के नाम से जाना जाता है। उन्होंने राजाओं व अन्य ताकतों की रुकावटों के बावजूद अपनी बैठक बैठकें जारी रखी और तब तक वहाँ से नहीं हिले जब तक उन्होंने अपना काम पूरा नहीं कर लिया था। मुझे विश्वास है कि हम भी उसी शुद्ध भावना से यहाँ इकट्ठा हुए हैं और चाहे हमारी बैठक इस कक्ष में हो या कहीं और, खे चाहे खेतों में हो या बाजार बाजार में, हमारी बैठकें तब तक जारी रहेंगी जब तक हम अपना काम पूरा नहीं कर लेंगे। जारी। देखिए आगे है, इसके साथ ही मुझे हाल के एक क्रांति का विचार आता है जिसमें एक नए किस्म के राज्य का जन्म हुआ। यह रूस की क्रांति थी जिसने दुनिया के एक शक्तिशाली देश के रूप में सोवियत समाजवादी गणराज्य को जन्म दिया। आज यह देश दुनिया में अप्रितम अप्रतिम भूमिका निभा रहे हैं। यह न केवल दुनिया का ताकतवर देश है बल्कि हमारा पड़ोसी भी है। ये सारे महान प्रयोग हमारे सामने हैं। हमें उनकी सफलताओं में सीखना है और उनकी विफलताओं से बचने का प्रयास करना है। हो सकता है कि हम उन्हीं विफलताओं से बचने में सफल न हो पाएँ क्योंकि किसी भी इंसानी कोशिश में थोड़ी बहुत नाकामी की गुंजाइश तो रहती ही है। परंतु मुझे विश्वास है कि तमाम रुकावटों व कठिनाइयों के बावजूद हम आगे बढ़ेंगे और उस सपने को प्राप्त व साकार करके ही दम लेंगे जिसे हम इतने अरसे से अपने दिलों में संजोए हुए हैं। हमने एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य की स्थापना का दृढ़ और पवित्र संकल्प लिया है। भारत का संप्रभु होना नियत है, इसका स्वतंत्र होना और गणराज्य होना भी स्वाभाविक है। कुछ मित्रों ने सवाल उठाया है, आपने यहाँ लोकतांत्रिक शब्द क्यों नहीं रखा? मैंने उन्हें कहा है कि निसंदेह यह सोचा जा सकता है कि कोई गणराज्य लोकतांत्रिक न हो, परंतु हमारा इतिहास पूरा इतिहास इस तथ्य का साक्षी है कि हम लोकतांत्रिक संस्थानों के ही पक्षधर हैं। स्वाभाविक है कि हमारा लक्ष्य लोकतंत्र है।
लोकतंत्र से कम कुछ भी नहीं। यह लोकतंत्र कैसा होगा, उसकी शक्ल सूरत कैसी होगी, यह एक अलग मसला है। आज के लोकतंत्रों ने दुनिया की प्रगति में ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और उनमें से बहुत सारे यूरोप तथा अन्य स्थानों के देश हैं, परंतु यह संदेह जन संदेहजनक हो सकता है कि अगर उन्हें पूरी तरह लोकतांत्रिक बने रहना है तो न जाने कब उन लोकतंत्रों को अपनी शक्ल सूरत थो, थोड़ी बहुत बदलनी पड़ती। मैं आशा करता हूँ कि किसी कथित लोकतांत्रिक देश की एक खास लोकतांत्रिक प्रणाली या किसी संस्थान विशेष की हम सिर्फ नकल करने वाले नहीं हैं। हो सकता है कि हम उससे बेहतर कुछ रच दें। बहरहाल किसी भी सूरत में हम यहाँ जैसी चाहे सरकार बनाएँ, वह हमारे लिए हमारे लोगों के स्वभाव के अनुरूप और उनको स्वीकार्य जरूर होनी चाहिए। हम लोकतंत्र के हक में हैं। यह इस सदन को तय करना है कि इस लोकतंत्र पूर्णतम लोकतंत्र का स्वरूप कैसा होगा। सदन इस बात को देख सकता है। यद्यपि इस प्रस्ताव में हमने लोकतांत्रिक शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि हमें लगा कि यह तो स्वाभाविक ही है कि गणराज्य शब्द में यह शब्द पहले ही निहित होता है, इसलिए हम अनावश्यक और अनुपयोगी शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहते थे। हमने शब्दों के उपयोग मात्र से कहीं ज़्यादा ध्यान दिया है। हमने इस प्रस्ताव में लोकतंत्र की अंतर्वस्तु प्रस्तुत की है, बल्कि लोकतंत्र की ही नहीं, आर्थिक लोकतंत्र की अंतर्वस्तु प्रस्तुत की है। अन्य शब्द अन्य सदस्यों को इस बात पर आपत्ति हो सकती है कि इस प्रस्ताव में हमने भारत को एक समाजवादी राज्य बनाने का उल्लेख क्यों नहीं किया है। यहाँ मेरा केवल इतना ही कहना है कि मैं समाजवाद का समर्थक हूँ और मुझे आशा है कि एक दिन भारत की भी समाजवाद के पक्ष में होगा और वही भारत एक समाजवादी राज्य की स्थापना के मार्ग पर चलेगा और मुझे पूरा विश्वास है कि एक दिन पूरी दुनिया को इसी मार्ग पर चलना होगा। ये संविधान सभा में बहस खंड एक में हुआ था। तो देखिए, नेहरू के भाषण स्रोत वन के सावधानी से पड़ताल की जानी चाहिए। उसमें कहा जा रहा है कि नेहरू के अतीत प्रेम से क्या पता चलता है, सावधान संविधान की दृष्टि को निर्धारित करने वाले विचारों के उद्गम के बारे में वह क्या कह रहे हैं। अतीत की ओर जाते हुए अमेरिकी और फ्रांसीसी क्रांति का हवाला देते हुए नेहरू भारत में संविधान निर्माण के इतिहास को मुक्ति व स्वतंत्रता के एक लंबे ऐतिहासिक संघर्ष का हिस्सा सिद्ध कर रहे हैं। वह भारतीय संघर्ष के ऐतिहासिक महत्व को अतीत के क्रांतिकारी क्षणों के समकक्ष बता रहे हैं। लेकिन नेहरू के कहने का आशय यह नहीं है कि उन घटनाओं को आज के लिए ब्लूप्रिंट मान लिया जाए या कि उन क्रांतियों के विचारों को बिना सोचे विचारे भारत पर लागू किया जा सकता है। वह किसी खास तरह के लोकतंत्र को अपनाने का विरोध करते हैं और कहते हैं कि हमारे लोकतंत्र की रूपरेखा हमारे बीच होने वाली चर्चा से भी उभरेगी। वे इस बात पर जोर देते हैं कि भारत में संविधान के आदर्श और प्रावधान कहीं और से उठाए गए नहीं नहीं हो सकते। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि हम सिर्फ नकल करने वाले नहीं हैं। उनके शब्दों में, भारत में शासन को शासन की जो व्यवस्था स्थापित हो वह हमारे लोगों के स्वभाव के अनुरूप और उनको स्वीकार होनी चाहिए। पश्चिम से वहाँ की उपलब्धियों और विफलताओं से सबक लेना जरूरी तो नहीं है, लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि पश्चिमी समाजों को को अन्य स्थानों पर हुए प्रयोगों से बहुत कुछ सीखना पड़ा था। लोकतंत्र अपन लोकतंत्र की अपनी अवधारणा बदलनी पड़ी थी। भारतीय संविधान का उद्देश्य यह होगा कि लोकतंत्र के उदारवादी विचारों और आर्थिक न्याय के समाजवादी विचारों का एक दूसरे में समावेश किया जाए और भारतीय संदर्भ में इन विचारों की रचनात्मक व्याख्या की जाए। नेहरू इस बात पर जोर दे रहे थे कि भारत के लिए क्या उचित है, इस बारे में हमें रचनात्मक ढंग से सोचना चाहिए। दूसरा दूसरा का पहला है लोगों की इच्छा। संविधान सभा के कम्युनिस्ट सदस्य सोमनाथ लाहिड़ी को संविधान सभा की चर्चाओं पर ब्रिटिश साम्राज्यवाद का स्याह साया दिखाई देता था। उन्होंने सदस्यों तथा आम भारतीयों से आग्रह किया कि वे साम्राज्यवादी शासन के प्रभाव से खुद को पूरी तरह आज़ाद कर करें। 1946 से सैंतालीस के जाड़ों में जब संविधान सभा में चर्चा चल रही थी तो अंग्रेज अभी भी भारत में ही थे। जवाहरलाल नेहरू ने के जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार शासन तो चला रही थी, परंतु उसे सारा काम वायसराय तथा लंदन में बैठी ब्रिटिश सरकार के देखरेख में करना पड़ा पड़ता था। लाहिड़ी ने अपने साथियों को समझाया कि संविधान सभा अंग्रेजों की बनाई हुई है और वह अंग्रेजों का अंग्रेजों की योजना को साकार करने का काम कर रही है। तो देखिए ये अंतरिम सरकार के लोग सदस्य हैं। तो आप लोग इसके कितने लोगों को पहचान रहे हैं? देखिए अटल बिहारी वाजपेयी हैं, सॉरी क्या कर रहा हूँ मैं, अटल बिहारी वाजपेयी, नेहरू जी नेहरू जी हैं और ये पटेल जी हैं, आप लोग देख सकते हैं। और जिसको नहीं पहचान रहे तो आप लोग यहाँ पर देख के पहचान सकते हैं। आगे चलते हैं। ये देखिए बहुत अच्छा महोदय शब्द उदात के लिए है, सोमनाथ लाहिड़ी ने कहा था ये, तो इसको हम पढ़ेंगे बाद में लास्ट में, उसको आगे पढ़ते हैं। नेहरू ने स्वीकार किया कि ज़्यादातर राष्ट्रवादी नेता एक भिन्न प्रकार की संविधान सभा चाहते थे। एक लिहाज से यह भी सही था कि ब्रिटिश सरकार का उसके गठन में काफ़ी हाथ था और उसने सभा के कामकाज पर कुछ शर्तें भी लगा दी थी। परंतु नेहरू ने कहा, आपको उस स्रोत को नज़रअंदाज अंदाज नहीं करना चाहिए जहाँ से इस सभा को शक्ति मिल रही है। सरकारें सरकारें सरकारी कागजों से नहीं बनती, सरकार जनता की इच्छा की अभिव्यक्ति होती है। हम यहाँ इसलिए जुटे हैं क्योंकि हमारे पास जनता की ताकत है और हम उतनी दूर तक ही जाएँगे जितनी दूर तक लोग हमें ले जाना चाहेंगे।
फिर चाहे वे किसी भी समूह या पार्टी से संबंधित क्यों न हो। इसलिए हमें भारतीय जनता के दिलों में समाई आकांक्षाओं और भावनाओं को हमेशा अपने जेहन में रखना चाहिए और उन्हें पूरा करने का प्रयास करना चाहिए। संविधान सभा उन लोगों की आकांक्षाओं की अभिव्यक्ति का साधन मानी जा रही है जिन्होंने स्वतंत्रता के आंदोलनों में हिस्सा लिया था। लोकतंत्र, समानता तथा न्याय और आदर्श उन्नीसवीं सदी से भारत में सामाजिक संघर्षों के साथ गहरे तौर पर जुड़ चुके थे। जब उन्नीसवीं शताब्दी में समाज सुधारकों ने बाल विवाह का विरोध किया और विधवा विवाह का समर्थन किया तो वे सामाजिक न्याय की ही अलख जग जगा रहे थे। जब विवेकानंद ने हिंदू धर्म में सुधार के लिए मुहिम चलाई तो वह धर्मों को और ज़्यादा न्याय संगत बनाने का ही प्रयास कर रहे थे। जब महाराष्ट्र में ज्योतिबा फुले ने दमित जातियों की पीड़ा का सवाल उठाया या कम्युनिस्टों और सोशलिस्टों ने मजदूरों और किसानों को एकजुट किया तो वे भी आर्थिक और सामाजिक न्याय के लिए ही जूझ रहे थे। एक दमनकारी और अवैध सरकार के खिलाफ राष्ट्रीय आंदोलन अपरिहार्य रूप से लोकतंत्र व न्याय का, नागरिकों के अधिकारों और समानता का संघर्ष भी था। जैसे जैसे प्रतिनिधित्व की मांग बढ़ रही बढ़ी, अंग्रेजों को चरणबद्ध ढंग से संवैधानिक सुधार करने पड़े। प्रांतीय सरकारों में भारतीयों की हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए कई कानून यानी 1909 से 1919 और 1935 पारित किए गए। 1919 में कार्यपालिका को आंशिक रूप से प्रांतीय विधायिका के प्रति उत्तरदायी बनाया गया और 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के अंतर्गत उसे लगभग पूरी तरह विधायिका के प्रति उत्तरदायी बना दिया गया। जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुआ तो 11 में से आठ प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी। इसके बावजूद हम पहले के संवैधानिक बदलावों तथा 1946 से पहले तीन साल के दौरान घटी घटनाओं को स्वाभाविक रूप से एक ही प्रक्रिया का हिस्सा नहीं मान सकते। इससे पहले के संवैधानिक प्रयोग एक प्रतिनिधित्वात्मक सरकार के लिए लगातार बढ़ती मांग के जवाब में थे, जबकि विभिन्न कानूनों 1909, 1919 और 1935 को पारित करने की प्रक्रिया में भारतीयों की कोई प्रत्यक्ष हिस्सेदारी नहीं थी। उन्हें औपनिवेशिक सरकार ने ही लागू किया था। प्रांतीय निकायों का चुनाव करने वाले निर्वाचन मंडल का दायरा समय के साथ फैलता जा रहा था, लेकिन 1935 में भी यह अधिकार वयस्क आबादी के 10 से 15 प्रतिशत हिस्से तक सीमित था। तब तक सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की व्यवस्था नहीं थी। 1935 के 1935 के कानून के तहत निर्वाचित विधायिकाएँ और औपनिवेशिक शासन के ढांचे में काम कर रही थी और अंग्रेजों द्वारा नियुक्त गवर्नर के प्रति उत्तरदायी थी। तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को नेहरू जिस कल्पना की बात कर रहे थे वह एक स्वतंत्र संप्रभु भारतीय गणराज्य के संविधान की कल्पना थी। अब आता है तीसरा पॉइंट, अधिकारों का निर्धारण। नागरिकों के अधिकार किस तरह निर्धारित किए जाएँ? क्या उत्पीड़न समूहों को कोई विशेष अधिकार मिलने चाहिए? अल्पसंख्यकों के क्या अधिकार हो? वास्तव में अल्पसंख्यक किस, किसे कहा जाए? जैसे जैसे संविधान सभा के पटल पर बहस आगे बढ़ने बढ़ी। यह साफ हो गया कि इनमें से किसी भी सवाल का कोई ऐसा उत्तर मौजूद नहीं है फिर जिस पर पूरी तरह पूरी सभा सहमत हो। इन सवालों के जवाब विचारों में टकराव और व्यक्तिगत मुठभेड़ों से भी पैदा होने थे। अपने उद्घाटन भाषण में नेहरू ने जनता की इच्छा का हवाला दिया था और कहा था कि संविधान निर्माताओं की जनता के दिलों में समाई आकांक्षाओं और भावनाओं को पूरा करना है। यह कोई आसान काम नहीं था। जैसे जैसे आज़ादी की उम्मीद पैदा हुई, उन विभिन्न समूह अलग अलग तरह से अपनी इच्छाएँ व्यक्त करने लगे। इन सभी अभिव्यक्तियों पर बहस करना जरूरी था। परस्पर विरोधी विचारों के बीच किसी समाधान पर पहुँचना और एक आम सहमति पर पहुँचना जरूरी था। तीसरा का पहला पॉइंट आता है पृथक निर्वाचिका की समस्या। तो देखिए पहली बार निर्वाचन हुआ था, समस्या तो आएगी ही। सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मद्रास के बी पोकर बहादुर के पृथक निर्वाचिका बनाए रखने के पक्ष में एक प्रभावशाली भाषण दिया। बहादुर ने कहा कि अल्पसंख्यक जगह पर सब जगह होते हैं, उन्हें हम चाह कर भी नहीं हटा सकते। हमें ज़रूरत एक ऐसे राजनीतिक ढांचे की है जिसके भीतर अल्पसंख्यक भी औरों के साथ सद्भाव के साथ जी सकें और समुदायों के बीच मतभेद कम से कम हो कम से कम हो। इसके लिए ज़रूरी है कि राजनीतिक व्यवस्था में अल्पसंख्यकों का पूरा प्रतिनिधित्व हो, उनकी आवाज़ सुनी जाए और उनके विचारों पर ध्यान दिया जाए। देश के शासन और मुसलमानों की एक सार्थक हिस्सेदारी सुनिश्चित करने के लिए पृथक निर्वाचिका के अलावा और कोई रास्ता नहीं हो सकता। बहादुर को लगता था कि मुसलमानों की ज़रूरतों को गैर मुसलमान अच्छी तरह नहीं समझ सकते, न ही अन्य समुदायों के लोग मुसलमानों का कोई सही प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि चुन सकते हैं। पृथक निर्वाचिका की हिमायत हिमायत में दिए गए इस बयान से ज़्यादातर राष्ट्रवादी भड़क गए और इसके बाद जो गर्मा गर्म बहस चली उसमें इस मांग के खिलाफ तरह तरह के तर्क दिए गए। ज़्यादातर राष्ट्रवादियों को लग रहा था कि पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था लोगों को बांटने के लिए अंग्रेज़ों की चाल थी। आर बी धुले धुलेकर ने बहादुर को संबोधित करते हुए कहा था, अंग्रेज़ों ने संरक्षण के नाम पर अपना खेल खेला। इसकी आड़ में उन्होंने तुम्हें अल्पसंख्यकों को फुसला लिया है। अब इस आदत को छोड़ दो, अब कोई तुम्हें बहकाने वाला नहीं है। विभाजन के कारण तो राष्ट्रवादी नेता पृथक निर्वाचिका के प्रस्ताव पर और भड़कने लगे थे। उन्हें निरंतर गृह युद्ध, दंगों और हिंसा की आशंका दिखाई देती थी। सरदार पटेल ने कहा था कि पृथक निर्वाचिका एक ऐसा विष है जो हमारे देश की पूरी राजनीति में समा चुका है। उनकी राय में यह एक ऐसी मांग थी जिस जिसने एक समुदाय को दूसरे समुदाय से भिड़ा दिया, राष्ट्र के टुकड़े कर दिए, रक्तपात को जन्म दिया और देश के विभाजन का कारण बनी। पटेल ने कहा, क्या तुम इस देश में शांति चाहते हो? अगर चाहते हो तो इसे पृथक निर्वाचिका को फौरन छोड़ दो।
देखिए यहाँ अंग्रेज तो चले गए मगर जाते जाते शरारत की बीज बो गए थे, तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, वल्लभ भाई पटेल ने कहा था। आगे हम लोग पढ़ते हैं पृथक निर्वाचन के बारे में है। और उसके बाद है मेरा मानना है कि पूर्व पृथक निर्वाचन अल्पसंख्यकों के लिए आत्मघात साबित होगा, तो ये गोविंद बल्लभ पंत ने कहा था। और आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे खंडित निष्ठा के लिए कोई जगह नहीं है, गोविंद बल्लभ पंत ने कहा था। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर है तीसरा का दूसरा पॉइंट, केवल इस प्रस्ताव से काम चलने वाला नहीं है। तो उद्देश्य प्रस्ताव का स्वागत करते हुए किसान आंदोलन के नेता और समाजवादी विचार विचारों वाले एन जी रंगा ने आह्वान किया कि अल्पसंख्यक शब्द की व्याख्या आर्थिक स्तर पर की जानी चाहिए। रंगा की नज़र में असली अल्पसंख्यक गरीब और दबे कुचले लोग थे। उन्होंने इस बात का स्वागत किया कि संविधान में प्रत्येक व्यक्ति को कानूनी अधिकार दिए जा रहे हैं, मगर उन्होंने इसकी सीमाओं को भी चिन्हित किया। उन्होंने कहा कि जब तक संविधान सम्मत अधिकारों को लागू करने का प्रभावी इंतजाम नहीं किया जाएगा, तब तक गरीबों के लिए इस बात का कोई मतलब नहीं नहीं है कि अब उनके पास पास जीने का पूर्ण रोजगार का अधिकार हो अधिकार आ पाए आ गया है, या अब वे सभा कर सके सकते हैं, सम्मेलन कर सकते हैं, संगठन बना सकते हैं और उनके पास अन्य नागरिक स्वतंत्रताएँ हैं। यह जरूरी था कि ऐसी परिस्थितियाँ बनाई जाएँ जहाँ संविधान द्वारा दिए गए अधिकारों का जनता प्रभावी ढंग से प्रयोग कर सके। रंगा ने कहा कि उन्हें सहारों की जरूरत है, उन्हें सीढ़ी चाहिए। तीसरा पॉइंट आता है हमें हजारों साल तक दबाया गया है। तो संविधान में दमित जातियों यानी डिप्रेस्ड कास्ट के अधिकारों को किस तरह परिभाषित किया जाए। राष्ट्रीय आंदोलनों के दौरान अंबेडकर ने दमित जातियों के लिए पृथक निर्वाचकों की मांग की। महात्मा गांधी ने यह कहते हुए विरोध किया था कि, कि ऐसा करने से ये समुदाय अस्थायी रूप से शेष समाज से कट जाएँगे। संविधान सभा इस विवाद को कैसे हल कर सकती थी? दमित जातियों को किस तरह की सुरक्षा दी जा सकती थी? दमित जातियों के कुछ सदस्यों का आग्रह था कि अस्पृश्यों यानी अछूतों की समस्या को केवल संरक्षण और बचाव के जरिए हल नहीं किया जा सकता। उनकी अपंगता के पीछे जाति विभाजित समाज के सामाजिक समा, समाज के सामाजिक कायदे कानूनों और नैतिक मूल्य मान्यताओं का हाथ है। समाज ने उनकी सेवाओं और श्रम का इस्तेमाल किया है, परंतु उन्हें सामाजिक तौर पर खुद से दूर रखा है। अन्य जाति अन्य जातियों के लोग उनके साथ घुलने मिलने से कतराते हैं और उनके साथ खाना नहीं खाते हैं और उन्हें मंदिरों में नहीं जाने दिया जाता है। मद्रास के सदस्य जे नगप्पा ने कहा था, हम सदा कष्ट उठ, उठाते रहे हैं, पर पर अब और कष्ट उठाने को तैयार नहीं है। हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास हो गया है। हमें मालूम है कि अपनी बात कैसे मनवानी है। नगप्पा ने कहा है कि संख्या की दृष्टि से हरिजन अल्पसंख्यक नहीं है, आबादी में उनका हिस्सा बीस से पच्चीस प्रतिशत है और उनकी पीड़ा का कारण यह है कि उन्हें बाकायदा समाज व राजनीति के हाशिए पर रखा गया है। उसका कारण उनकी संख्यात्मक महत्वहीनता नहीं है। उनके पास न तो शिक्षा तक पहुँच थी और न ही शासन में हिस्सेदारी। सवर्ण बहुमत वाली संविधान सभा को संबोधित करते हुए मध्य प्रांत के श्री के जे खांडेलकर ने कहा था, हमें हजारों साल तक दबाया गया है, दबाया गया, इस हद तक दबाया दबाया कि हमारे दिमाग, हमारी देह काम नहीं करती और अब हमारा हृदय भी भाव शून्य हो चुका है, न ही हम आगे बढ़ने के लायक रह गए हैं, यही हमारी स्थिति है। बंटवारे की हिंसा के बाद अंबेडकर तक के पृथक निर्वाचिका की मांग छोड़ दी थी। संविधान सभा ने अंततः यह सुझाव दिया कि अस्पृश्यता का उन्मूलन किया जाए, हिंदू मंदिरों को सभी जातियों के खेल जातियों के लिए खोल दिया जाए और निचली जातियों को विधायिकाओं और सरकारी नौकरियों में आरक्षण दिया जाए। बहुत सारे लोगों का मानना था कि इससे भी सारी समस्याएँ हल नहीं हो पाएँगी और सामाजिक भेदभाव को केवल संवैधानिक कानून पारित करके खत्म नहीं किया जा सकता। समाज की सोच में बदलाव लाना होगा, परंतु लोकतांत्रिक जनता ने इन प्रावधान प्रावधानों का स्वागत किया। चौथा पॉइंट है राज्य की शक्तियाँ। संविधान सभा में इस बात पर काफ़ी बहस हुई कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के राज्य सरकारों के क्या अधिकार होने चाहिए। जो लोग शक्तिशाली केंद्र के पक्ष में थे उनमें जवाहरलाल नेहरू भी थे। संविधान सभा के अध्यक्ष के नाम के नाम लिखे पत्र में उन्होंने कहा था, अब जबकि विभाजन एक हकीकत बन चुका है, एक दुर्बल केंद्रीय शासन की व्यवस्था व्यवस्था के व्यवस्था देश के लिए हानिकारक होगी, क्योंकि ऐसा केंद्र शांति स्थापित करने में, आम सरकारों के बीच समन्वय स्थापित करने में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पूरे देश के लिए आवाज़ उठाने में समक्ष सक्षम नहीं होगा। संविधान के इस मसौदे में विषयों के तीन सूचियाँ बनाई गई थी, केंद्रीय सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। पहली सूची के लिए विषय केवल केंद्र सरकार के अधीन होने थे, जबकि दूसरी सूची विषय केवल राज्य सरकार अंतर्गत आते। तीसरी विषय सूची ये दोनों के लिए होते हैं, परंतु अन्य संघों की तुलना में बहुत ज़्यादा विषयों को केवल केंद्रीय नियंत्रण में रखा जा गया था। समवर्ती सूची में भी प्रांतों की इच्छाओं की अपेक्षा करते हुए बहुत ज़्यादा विषय रखे गए। खनिज पदार्थों तथा प्रमुख उद्योगों पर भी केंद्र सरकार को ही नियंत्रण दिया गया। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में गवर्नर की सिफारिश पर केंद्र सरकार को राज्य सरकार के सारे अधिकार अपने हाथ में ले लेने के अधिकार दे दिया। संविधान में राजकोषीय संघवाद की भी एक जटिल व्यवस्था बनाई गई। कुछ करों जैसे कि सीमा शुल्क और कंपनी कर से होने वाली सारी आय केंद्र सरकार के पास रखी गई। कुछ अन्य मामलों जैसे आयकर और आबकारी शुल्क। <coughs> होने वाली आय राज्य और केंद्र सरकारों के बीच बांट दी गई थी तथा अन्य मामलों में, मामलों से होने वाली आय जैसे राज्य स्तरीय शुल्क पूरी तरह राज्यों को सौंप दी गई। राज्य सरकारों को अपने स्तर पर भी कुछ अधिभार और कर वसूलने का अधिकार दिया गया। उदाहरण के लिए वे जमीन और संपत्ति पर संपत्ति कर, बिक्री कर तथा बोतल बंद शराब पर अलग से कर वसूल सकते थे। चौथा का पहला पॉइंट आता है केंद्र बिखर जाएगा। तो राज्य के अधिकारों की सबसे शक्तिशाली हिमायत मद्रास के सदस्य के सम, संतनम के ने पेश की। उन्होंने कहा कि न केवल राज्यों को बल्कि केंद्र को मजबूत बनाने के लिए भी शक्तियों का पुनर्वितरण जरूरी है। यह दलील एक जिद सी बन गई है कि तमाम शक्तियाँ केंद्र को सौंप दिए देने से वह मजबूत हो जाएगा। संतनम ने कहा कि यह गलतफहमी है, अगर केंद्र के पास ज़रूरत से ज़्यादा जिम्मेदारियाँ होंगी तो वह प्रभावी ढंग से काम नहीं कर पाएगा। उसके कुछ दायित्वों में कमी करने से और उन्हें राज्यों को सौंप देने से केंद्र ज़्यादा मजबूत हो सकता है। चौथा का दूसरा पॉइंट आता है, आज हमें एक शक्तिशाली सरकार की आवश्यकता है। तो प्रांतों के लिए अधिक शक्तियों की मांग से सभा में तीखी प्रतिक्रियाएँ आने लगी। शक्तिशाली केंद्र की जरूरत को असंख्य अवसरों पर रेखांकित किया जा सक, जा चुका था। अंबेडकर ने घोषणा की थी कि वह एक शक्तिशाली और एकीकृत केंद्र चाहते हैं। सुनिए सुनिए, 1935 के गवर्नमेंट एक्ट में हमने जो केंद्र बनाया था उससे भी ज़्यादा शक्तिशाली केंद्र। सड़कों पर हो रही जिस हिंसा के कारण देश टुकड़े टुकड़े हो रहा था, उसका हवाला देते हुए बहुत सारे सदस्यों ने बार बार यह कहा कि केंद्र की शक्तियों में भारी इजाफा होना चाहिए ताकि वह सांप्रदायिक हिंसा को रोक सके। प्रांतों के लिए अधिक शक्तियों की मांग का जवाब देते हुए गोपाल स्वामी अय्यर ने जोर देकर कहा कि केंद्र केंद्र ज़्यादा ज़्यादा मजबूत होना चाहिए। संयुक्त प्रांत के एक सदस्य बालकृष्ण शर्मा ने विस्तार से इस बात पर प्रकाश डाला कि एक शक्तिशाली केंद्र का होना जरूरी है ताकि वह देश के हित में योजना बना सके, उपलब्ध आर्थिक संसाधनों को जुटा सके, एक उचित शासन व्यवस्था स्थापित कर सके और देश को विदेशी आक्रमण से बचा सके। विभाजन से पहले कांग्रेस ने प्रांतों को काफ़ी स्वायत्त स्वायत्तता देने पर अपनी सहमति व्यक्त की थी। कुछ हद तक यह मुस्लिम लीग को इस बात का भरोसा दिलाने की कोशिश की थी कि जिन प्रांतों में लीग की सरकार बनी है वही दखलंदाजी नहीं कर जाएगी, नहीं की जाएगी। बंटवारे को देख, देखने के बाद ज़्यादातर राष्ट्रवादियों की राय बदल चुकी थी। उनका कहना था कि अब एक विकेंद्रीकृत संरचना के लिए पहले पहले जैसे राजनीतिक दबाव नहीं बचे हैं। औपनिवेशिक शासन के द्वारा थोपी गई एकल व्यवस्था पहले से ही मौजूद थी। इस जमाने में, उस जमाने में हुई घटनाओं से केंद्रीकृत केंद्रीयतावाद को बढ़ावा मिला, जिसे अब अफरा तफरी पर अंकुश लगाने तथा देश के आर्थिक विकास की योजना बनाने के लिए और भी जरूरी माना जाने लगा। इस प्रकार संविधान में भारतीय संघ के घटक राज्यों के अधिकारों की तुलना में केंद्र के अधिकारों की ओर स्पष्ट झुकाव दिखाई देता है। पांचवा पॉइंट आता है राष्ट्र की भाषा। जब एक देश के विभिन्न भागों में लोग अलग अलग भाषाएँ बोलते हैं, उनकी सांस्कृतिक विरासत अलग हो, तो एक राष्ट्र का निर्माण कैसे किया जा सकता है? कैसे लोग एक दूसरे की बात सुन सकते हैं या एक दूसरे से जुड़ सकते हैं, जबकि वे एक दूसरे की भाषा भी नहीं समझते। संविधान सभा में भाषा के मुद्दों पर मुद्दे पर कई महीने तक बहस हुई और कई बार काफ़ी तनातनी पैदा हो गई। तीस के दशक तक कांग्रेस के कांग्रेस ने यह मान लिया था कि हिंदुस्तानी को का राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया जाएगा। महात्मा गांधी का मानना था कि हर एक को एक ऐसी भाषा बोलनी चाहिए जिसे लोग आसानी से समझ सकें। हिंदी और उर्दू के मेल से बनी हिंदुस्तानी भारतीय जनता के बहुत बड़े हिस्से की भाषा थी और यह विविध संस्कृतियों के आदान प्रदान से समृद्ध हुई एक साझी एक साझी भाषा थी। जैसे जैसे समय बीता, बहुत तरह के स्रोतों से स्रोतों से नए नए शब्द और अर्थ इस इसमें समाते गए और उसे विभिन्न क्षेत्रों के बहुत सारे लोग समझने लगे। महात्मा गांधी को लगता था कि यह बहुसंस्कृतिक भाषा विविध समुदायों के बीच संचार की आदर्श भाषा हो सकती है। वह हिंदू और मुसलमानों को उत्तर और दक्षिण के लोगों को एकजुट कर सकती है। लेकिन उन्नीसवीं सदी के आखिर से एक भाषा के रूप में हिंदुस्तानी धीरे धीरे बदल रही थी। जैसे जैसे सांप्रदायिक टकराव गहरे होते जा रहे थे, हिंदू और उर्दू एक दूसरे से दूर जा रही थी। एक तरफ तो फारसी और अरबी मूल के सारे शब्दों को उठाकर हिंदी को सांस्कृतिक संस्कृतिनिष्ठ बनाने की कोशिश की जा रही थी, तो दूसरी तरफ उर्दू लगातार फारसी के नज़दीक होती जा रही थी। नतीजा यह हुआ कि भाषा भी धार्मिक पहचान की राजनीति का हिस्सा बन गई। लेकिन हिंदुस्तानी के साझा चरित्र में महात्मा गांधी की आस्था कम नहीं हुई। अब आता है पांचवा का पहला पॉइंट, हिंदी की हिमायत। तो संविधान सभा के एक सौ एक संविधान सभा के एक शुरुआती सत्र में संयुक्त प्रांत के कांग्रेसी सदस्य आर वी धुलेकर ने इस बात के इस बात के लिए पुरजोर शब्दों में आवाज़ उठाई थी कि हिंदी को संविधान निर्माण की भाषा के रूप में इस्तेमाल किया जाए। जब किसी ने किस जब किसी ने कहा कि सभा के सभी सदस्यों हिंदी नहीं समझते, तो धुलेकर ने पलट कर कहा कि इस सदन में जो लोग भारत का संविधान रचने बैठे हैं और हिंदुस्तानी नहीं जानते, वे इस सभा की सदस्यता के पात्र नहीं हैं, उन्हें चले जाना चाहिए। जब इन टिप्पणियों के कारण सभा में हंगामा खड़ा हुआ तो धुलेकर हिंदी में अपना भाषण देते रहे। जवाहरलाल नेहरू के हस्तक्षेप के चलते आखिरकार सदन में शांति बहाल हुई, लेकिन भाषा का सवाल अगले तीन साल तक बार बार कार्रवाई में बाधा डालता रहा और सदस्यों को उत्तेजित करता रहा। तकरीबन तीन साल बाद बारह सितंबर सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्र की भाषा के सवाल पर धुलेकर के भाषण ने एक बार फिर तूफान खड़ा कर दिया। तब तक संविधान सभा की भाषा समिति अपनी रिपोर्ट पेश कर चुकी थी। समिति ने राष्ट्रीय भाषा के सवाल पर हिंदी के समर्थकों और विरोधियों के बीच पैदा हो गए गतिरोध को तोड़ने के लिए एक फार्मूला विकसित कर लिया था। समिति ने सुझाव दिया कि दाने देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी भारतीय भाषा है होगी, परंतु इस फार्मूलों इस फार्मूले को समिति ने घोषित नहीं किया था। समिति का मानना था कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए हमें धीरे धीरे आगे बढ़ना चाहिए। इस पहले पंद्रह साल तक सरकारी कामों में अंग्रेजी का इस्तेमाल जारी रहेगा, पर प्रत्येक प्रांत को अपने कामों के लिए एक क्षेत्रीय भाषा चुनने का अधिकार होगा। संविधान सभा की भाषा समिति ने हिंदी को राष्ट्रभाषा के बजाय राजभाषा कहकर विभिन्न पक्षों की भावनाओं को शांत करने और स्वस्कृत स्वस्वीकृत संविधान का संविधान पेश करने का प्रयास किया था। तो इन सब का निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि भारतीय संविधान गहन विवादों और परिचर्चाओं से गुजरते हुए बना और उसके कई प्रावधान लेन देन की प्रक्रिया प्रक्रिया के जरिए बनाए गए थे। उन पर सहमति तब तक तब बन पाई जब सदस्यों ने दो विरोधी विचारों के बीच की ज़मीन तैयार कर ली। परंतु संविधान के संविधान के एक केंद्रीय अभिलक्षण पर काफ़ी हद तक सहमति थी। यह सहमति प्रत्येक वयस्क भारतीय को मताधिकार देने पर थी। इसके पीछे एक खास किस्म का भरोसा था जिसके पुनर् पूर्वोदाहरण अन्य देश के इतिहास में नहीं थे। दूसरे लोकतंत्रों में पूर्ण वयस्क मताधिकार धीरे धीरे कई चरणों से गुजरते हुए लोगों को मिला। संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम जैसे देशों में शुरू हुई शुरू शुरू में मताधिकार केवल संपत्ति रखने वालों पुरुषों को ही दिया गया। फिर पढ़े लिखे पुरुषों को इस विशेष वर्ग में शामिल किया गया। लंबे व कटु संघर्षों के बाद श्रमिक व किसान और किसान वर्ग के पुरुषों को मताधिकार मिल गए पाया। ऐसा अधिकार पाने के लिए महिलाओं को और भी लंबा संघर्ष करना पड़ा। हमारे संविधान का दूसरा महत्वपूर्ण अभिलक्षण तथा धर्मनिरपेक्षता पर बल। संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्षता के गुण तो नहीं गाए गए थे, परंतु संविधान व समाज को चलाने के लिए संविधान भारतीय संदर्भों में उसके मुख्य अभिलक्षणों का जिक्र आदर्श रूप में किया गया था। ऐसा मूल अधिकारों की श्रृंखला को रचने के जरिए किया गया। विशेषकर धार्मिक स्वतंत्रता अनुच्छेद पच्चीस अट्ठाईस, सांस्कृतिक वाला है जो उनतीस सौ तीस है, एवं समानता का अधिकार चौदह सोलह सत्रह। राज्य ने सभी धर्मों के प्रति समान व्यवहार की गारंटी दी थी और उन्हें दी और उन्हें हितैषी संस्थाएँ बनाए रखने का अधिकार भी दिया। राज्य ने अपने आप को विभिन्न धार्मिक समुदायों से दूर रखने की कोशिश की और अपने स्कूल और कॉलेज में अनिवार्य धार्मिक शिक्षा पर रोक लगा दी। सरकार ने रोजगार में धार्मिक भेदभाव को अवैध ठहराया, लेकिन दूसरी ओर धार्मिक समुदायों से जुड़े सामाजिक सुधार कार्यक्रमों के लिए कुछ कानूनी गुंजाइश रखी गई। इसी वजह से अस्पृश्यता पर कानून रोक लगाई गई और इसी कारण से व्यक्तिगत और पारिवारिक कानूनों में परिवर्तन हो पाए। भारतीय भारतीय राजनीतिक धर्मनिरपेक्षता में राज्य व धर्म के बीच पूर्ण विच्छेद नहीं रहा। हमने दोनों के बीच एक विवेकपूर्ण स्थापना विवेकपूर्ण फासला बनाने की कोशिश की। संविधान सभा के विवादों में हमें यह समझ आती है कि संविधान के निर्माण में कैसी कैसी विरोध आवाज़ें उठी और कैसी कैसी मांगें की गई। ये चर्चाएँ हमें उन आदर्शों और सिद्धांतों के बारे में बताती है जिनका जिक्र संविधान के निर्माताओं ने किया, परंतु इन बातों को इन विवादों को समझने में हमें याद रखना चाहिए कि आदर्शों को विशेष संदर्भ के मुताबिक बदला गया। इसके अलावा ऐसा भी हुआ कि सभा के कुछ सदस्यों ने तीन वर्षों में हुई चर्चाओं के साथ साथ अपने विचार ही बदल डाले। कुछ सदस्यों ने दूसरे के दूसरे के तर्कों के प्रकाश में अपनी समझ बदली और खुले दिमाग दिलो दिमाग से, से काम किया। कुछ सदस्य, कुछ अन्य सदस्यों ने आसपास की घटनाओं को घटनाओं को देखने, देखते अपन, देखते हुए अपने विचार बदल डाले। तो ये तस्वीर एक है जो कि संविधान सौंपते हुए बी आर अंबेडकर और राजेंद्र प्रसाद एक दूसरे से बधाई देते हुए हैं। देखिए, इसका आप उत्तर दे सकते हैं, दे सकते हैं, देना चाहे तो। तो देखिए, हम लोग पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ का एन सी ई आर टी, ठीक है, जो कि चैप्टर आज बारह पढ़ रहे थे, संविधान का निर्माण, एक नई युग की शुरुआत। तो इस प्रकार यह क्लास ट्वेल्थ का एन सी ई आर टी अब समाप्त हो चुका है, इसके आगे नहीं है कुछ भी। तो क्लास ट्वेल्थ का एन सी ई आर टी जो कि हिस्ट्री का समाप्त हो चुका है। तो आप इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप लोग जाकर पूरा देखिए इसको और समझिए, ठीक है। तो हम लोग फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।